Hi friends, welcome back to my YouTube channel SHAKTI PHARMA. दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं CRPF ASI PHARMACIST NONTECHNICAL PART 2 General Awareness, जिसमें कि हम MCQ 11 to 20 discuss करेंगे, जो कि 10 मार्क्स के आते हैं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चलिए अब हम डिस्कस करते हैं General Awareness के टॉप 10 MCQ। Question number 11, दुनिया का पहला सफल खोपड़ी प्रत्यारोपण किस पर किया गया? तो हमारा ऑप्शन ए है रॉबर्ट कैन और ऑप्शन बी है जेम्स बॉयसन, ऑप्शन सी है Phil Davis and option D Peter Edwards. तो हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी यानी जेम्स बॉयसन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अपने वजन के आधार पर सबसे मजबूत मांसपेशी कहाँ पर है? ऑप्शन ए पिंडली, ऑप्शन बी बाहाँ, ऑप्शन सी जबड़ा एंड ऑप्शन डी कंधा। तो हमारी सबसे मजबूत मांसपेशी पाई जाती है जबड़े के अंदर। और दोस्तों, हमारे शरीर का सबसे मजबूत पार्ट होता है इनेमल, इनेमल जो कि हमारे दांत के ऊपरी सतह पर पाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ओजोन परत की रक्षा के लिए कौन सी संधि बनाई गई है? Option A energy community treaty, option B Montreal protocol, option C Arctic agreement and option D Minsk protocol. तो हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। ये 1 जनवरी 1989 में प्रभावी हुई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सीबीआई का पूरा नाम क्या है? Option A central board of information, option B है सेंट्रल बोर्ड ऑफ इन्वेस्टिगेशन और ऑप्शन सी है central bureau of information and option D है सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन। तो हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी यानी सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन। चलिए क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं।
निम्नलिखित में से सबसे ज़्यादा वन किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? तो हमारा ऑप्शन ए है असम, ऑप्शन बी है गोवा, ऑप्शन सी है गुजरात एंड ऑप्शन डी है मध्य प्रदेश। तो हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। दोस्तों अगर हम मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश की कैपिटल जो होती है, मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल और मध्य प्रदेश के गवर्नर हैं लालजी टंडन एंड मध्य प्रदेश के सीएम हैं कमलनाथ। सीएम है हमारे कमलनाथ। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह, भारत के किस पूर्व राष्ट्रपति का शिलांग में 27 जुलाई 2015 को निधन हुआ था? Option A R Venkataraman, option B K R Narayan, option B Shankar Dayal Sharma and option D A P J Abdul Kalam. तो हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन डी यानी ए पी जे अब्दुल कलाम। तो दोस्तों doctor A P J Abdul Kalam I I M Shillong में लेक्चर देने के लिए गए थे। इसी दौरान हार्ट अटैक के कारण इनकी मृत्यु हो गई। निधन के बाद सात दिन का राष्ट्रीय शोक की घोषणा भी की गई थी। और दोस्तों डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को भारत रत्न से सम्मानित किया जा चुका है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह, निम्न में से कौन सा धातु नहीं है? तो option A lithium, option B helium, option C sodium and option D cobalt. तो हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी हीलियम। हीलियम धातु नहीं है और बाकी लिथियम, सोडियम, कोबाल्ट ये सारी धातु हैं। तो दोस्तों हीलियम नॉन मेटालिक है, इसका प्रयोग गुब्बारों में किया जाता है और इसका प्रयोग वायुयानों में किया जाता है क्योंकि ये अज्वलनशील होती है। हीलियम और ऑक्सीजन के साथ मिलाकर कृत्रिम श्वसन के लिए प्रयोग में लाया जाता है। हीलियम और ऑक्सीजन के मिश्रण का प्रयोग गहरे समुद्री गोताखोरों तथा सांस के रोगी से पीड़ित रोगी द्वारा किया जाता है। इसका प्रयोग गैस शीतलक नाभिकीय रिएक्टर में ऊष्मा स्थानांतरण कारक के रूप में भी किया जाता है। और हीलियम का फॉर्मूला तो आपको पता ही होगा, हीलियम का फॉर्मूला होता है हमारा एच ई। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
निम्नलिखित में किसके द्वारा बैंक दर का निर्णय किया जाता है? ऑप्शन ए भारतीय रिजर्व बैंक, ऑप्शन बी भारत सरकार, ऑप्शन सी भारतीय state bank and option D भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बैंक। तो हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई। आरबीआई का मतलब है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो दोस्तों अगर हम आरबीआई की स्थापना की बात करते हैं तो आरबीआई की स्थापना हुई थी फर्स्ट अप्रैल 1935, ठीक है, यानी आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? एक अप्रैल 1935। और आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? राष्ट्रीयकरण हुआ था एक जनवरी 1949, ठीक है, राष्ट्रीयकरण हुआ था एक जनवरी 1949। और आरबीआई का हेडक्वार्टर है मुंबई, मुंबई यानी महाराष्ट्र, ठीक है। और आई आरबीआई के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, ठीक है, शक्तिकांत दास, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पेनिसिलिन का प्रमुख स्रोत है? Option A bacteria, option B कवक, option C protozoa and option D शैवाल। तो पेनिसिलिन का प्रमुख स्रोत है कवक। कवक, कवक मतलब पेनिसिलियम, इसको हम पेनिसिलियम फंजी, पेनिसिलियम फंजी के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो पेनिसिलिन का सोर्स क्या है? पेनिस पेनिसिलियम फंजी। और पेनिसिलियम की खोज किसने की थी? पेनिसिलियम की खोज की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की थी। कब की थी? 1928 में, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
लाल बहादुर शास्त्री का समाधि स्थल है। Option A Rajghat, option B Shakti Sthal, option C Vijay Ghat and option D Veerbhumi. तो लाल बहादुर शास्त्री का समाधि स्थल होगा ऑप्शन सी यानी विजय घाट। दोस्तों राजघाट किसका समाधि स्थल है? तो राजघाट होगा महात्मा गांधी का, ठीक है। और शक्ति स्थल, शक्ति स्थल है इंदिरा गांधी का, इंदिरा गांधी का। और बच्चा लास्ट, लास्ट यानी वीरभूमि किसका है? वीरभूमि है राजीव गांधी का, राजीव गांधी का समाधि स्थल है।